उजियार पोर प्रक्षन के पतेली पूर्वी पंचायत के वाड़ेक में ये उपस्वास्थ केंद्र करीब दसवर्ष पूर्व में बनाया गया जिसको विभाग के द्वारा अभी तक तक ताले नहीं खोला गया नहीं कभी कोई डॉक्टर नजर आया दोवेड का ये हॉस्पिटल अभी किसी के नजी उपयोग में है बार बार प्रभारी को भी बोला गया लेकिन अनसुना कर दिया गया योजना और राशी का ही दर्शाया हुआ नहीं है इस से सपष्ट होता है कि पेपर पर अस्तप्ताल चल रहा है और जंता को इससे कोई रकम सरकार के द्वारा खर्च के लिए डॉय जाता है उसकी जाच की जाए आखिर वर्शों से इस अस्तप्ताल से लोगों को लाब क्यों नहीं मिला और सरकार के द्वारा भेजिये गई रकम का कैसे खर्च हुआ इसमें लोगों का कहना है कि बहुत बड़ा घोटाला साबि लेते थे आज सरकार सुशासन का गुणगान कर लोगों से वोट ले तो लेते हैं लेकिन उनके सुरक्षा के नाम पर सिर्फ काग जो पर सारी सुविधा जनता को मिल रहा है अगर जाच की जाए तो निश्चित ही इसमें सरकारी पैसे का दुरुप्यों की घोटाला सामने निकल कर नजर आने की संभावना है समस्ति पूर जिला के उजियारपूर से सुधीर कुमार की रिपोर्ट द्वार इसके अंदर जो है सो नीजी वेवस्था नीजी यूज किया जा रहा है किसी लोगों के द्वारा और आज इस करोना महमारी के माहौल में भी इस उपस्वास केंद पर एक डॉक्टर एक सुई एक टेबलेट तक उपलवद नहीं है आज यही दस साल पूर्व इस प कि हम स्वास्त वेवस्था को सही कर रहा है तो सिर्फ स्वास्त वेवस्था में घोटाला किया जा रहा है इसका पर्चक परिमान यह पतेली पुर्वी पंचायत का उपस्वास केंद्र है इसके लिए कभी शिकायट बगरा किया है शिकायट परभारी उजी आरपूर से किया हमने को चार्ज नहीं दिया गया इसलिए हम उसको सालू नहीं कर सकते हैं जिला से समपर्क करिए यहां कभी कोई यह प्रक्राइब और टाला लगा रहा रहता है इसमें तो काट कपजी सब गंदा परा हुआ है इस पर आहां कोई नम कभी दिखते नहीं घीका करन के लिए एक स्कूल है जो मुहला और गाउं से बाहर है वहाँ पर रखा गया है जो लोगों को काफी दूर समझ करके वहाँ नहीं जा पार है मुकेश कुमार चादरी जिला महा सची कॉंगरेश